विल्कम दी बैग बैग दी विल्कम इंस्टाग्राम में आके फॉलो करूं वहाँ पर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे फोटो भी शेयर कर सकती हूँ और वीडियो भी शेयर कर सकती हूँ तो मिले इंस्टाग्राम में आप लोग बहुत अच्छे हो फ्रेंट्स आज फिर से लेके आ गया हूँ एक नया वीडियो आज का वीडियो अट अभी के कंसिल सिस्टन को वालेंग ट्वालेट में कैसे फीट करें यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंट्स मैंने कंसिल काट लिया हूँ और थोड़ा बहुत जो भी कंसिल काटना पड़ेगा मैं ऐसी ओपन बिठा के देख लेता हूँ यहाँ पे मैं बिठा दिया हूँ और थोड़ा सा आप डाउन करना पड़ेगा तो अभी मैं कंसिल भी निकाल लूँगा यहां पे देख सकते हो अंदर लगा हुआ है connection pipe लगा हुआ है और angle cock लगा हुआ है जहां से जो यह conceal system में पानी भरेगा कभी भी conceal system में technical fold आ जाए तो यहां से plate को खोल के यहां से angle cock को बंद किया जा सकता है इस side में थोड़ा सा conceal को down करना पड़ेगा तो मैं निकाल लिया हूँ देख सकते हो आप लोग तो conceal भी थोड़ा सा निकाल लेता हूँ conceal cutting कर लेता हूँ पूरा तरीगा से और वीडियो में friends अंतक बने रहो तो आप लोगों पूरा समझ में आ देगा कैसे measurement करना है वालंगिंग का टोइलेट का पॉइंट कितना में रखना है और conceal system और वालंगिंग टोइलेट का जो five है वो कितना distance में रखना है पूरा detail में बताऊंगा तो वीडियो में अंतक बने रहे हैं यहाँ पर मैं measurement निकाल रहा हूँ देख सकते हो टाइल वाला ने डोरी शाप दिया है तो वो जो डोरी है वो अलंबा में है पूरा का पूरा यहां पे कंसिल सिस्टन को जो उपर टेंक कनेक्सिन निपल आता है उसमें मैं टेफलोन टेप लागा लेता हूँ और अब ब्रास एलबो मैं फिडिंग करने वाला हूँ इसमे और फ्रेंड्स आप लोग चैनल के अंदर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क हमेशा मिलता रहेगा यहां पर लग गया है टेफलोन टेप और मैं थोड़ा सा सॉलीशन का इस्तेमाल कर लेता हूँ सॉलीशन का इस्तेमाल करने से थोड़ा सा बेटर होता है ऐसा खाली अगर टेफलोन टेप इस्तेमाल करोगे तो भी कोई प्रब्लेम नहीं है यहां पर कासल में फीटिंग कर रहा हूं देख सकते हो नीचे का एंगल को को पकानना पड़ता है टेंग कनेक्शन निपल नहीं तो घुम जाएगा यहां से पकड में इसे टाइट कर देता हूं टाइट हो गया है अभी इसका पूरा मेजरमेंट निकाल लेने के यहां पर डोरी देख सकते हो पूरा का पूरा ओलंबा में लगा हुआ है टाइल बाला ने मार्किंग करके दिया जो ओलंबा करके दिया डोरी मारके यहाँ पर देख सकते हैं जो उपर का जो टॉप का जो सेंटर रहेगा और नीचे का भी पाइप का सेंटर सेम रहेगा जो वालिंगिंग टोइलेट का 4 इंच पाइप का सेंटर उपर का सेंटर और कंसिल सिस्टन का जो पाइप निकलता है नीचे 100 इंच का उसका सेंटर पूरा एक लेबल में रहेगा इसी सबसे मेजर्मेंट निकाल के आप लोगों क्या करना है जो सिपीवीची का पाइप होता है उसका माप ले लेना है यहां पर लेबल में भी है पूरा का पूरा बबल लेबल का इस्तिमाल करना पड़ेगा आप लोगों को भी यहां पर देख सकते हो मेजर्मेंट पूरा परफेक्ट हो गया उसके बाद मैं सीपीवीची का जो पाइप होता है पोने का उसका नापी ले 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 लेता हूँ देख सकते हो कंसिल सिस्टन फिटिंग करने से फेंड्स एक चीश का फायदा होता है बात्रूम के अंदर आपको 1.5 इंच या 100 इंच का पाइप लेने का जरुरत नहीं पड़ेगा यहां पर देख सकते हो 102 इंच डिस्टेन है 102 और थोड़ा सा कंसिल सिस्टन को नीचे लेना पड़ेगा पहले मैं यह पाइप फिटिंग कर लेता हूँ उसके बाद मैं थोड़ा सा नीचे लेना है ओगीशी गाटके मैं नीचे ले लेता हूँ नीचे लेना पड़ेगा यानि कि जो कंसिल सिस्टन का जो पाइप होता है 100 इंच का उसका बोटम और 4 इंच पाइप का टॉप से 102 इंच का डिस्टेन होना चाही और सेंटर टू सेंटर जैसे के कंसिल सिस्टन का 100 इंच का जो पाइप होता है उसका सेंटर से 4 इंच यहां पर फ्रेंड्स देख सकते हो पाटे बिठा के कंसिल सिस्टन को मैंने लेबल कर लिया और जो बबल लेबल हो भी बिठा के रखा हूं ताकि हिल डूल ना जाए टेड़ा बाकान ना हो जाए और जो चार इंच का पाइप होता है वालेंग के लिए नीचे फ्लोर लेबल स जो टाइल बाला मार्किंग देने के बाद में आप लोग वह फ्लोर लेबल से साड़े आठ से लेके साड़े नौ इंच का अंदर अंदर वो सेंटर रखना है चार इंच फाइप का देख सकते हो पाटिया बिठा के पाटिया से दो तीन अमेम अंदर होना चाहिए तीन चार कि यहां उसके बाद में अच्छा से इसको पैक कर देना है कंसिल सिस्टम फिटिंग करना फ्रेंट्स बहुत ही आसान है यहां देख सकते हो मार्किंग साइट से में लिया था जैसे कि यहां पे 102 इंच आ गया है सेंटर टू सैंठर साड़े पांच इंच रखना है आप लोगों को और फ्लोर लेबल से 3.5 से लेकि नव इंच तक सेंटर रखना है साड़े आट से स्टार्ट होता है और 9 इंच तक लास्ट दस इंच नहीं करना है तो 10 इंच अगर 4 इंच पैप कि देख सकते हो हाथ में बीना ग्लाफ स्पेन के हाथ से कैसे माल मार रहे हैं